Hey everybody, welcome back to learn to compete. My name is Hardev Singh Thakur और आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है foreign trade multiplier. इससे पहले हमने बहुत सारे multiplier की बात की है, जैसे autonomous expenditure multiplier, government expenditure multiplier, investment multiplier. इन तीनों की वैल्यू मैंने आपको कहा था कि सेम होती है। इसके अलावा हमने बात की थी टैक्स multiplier की, और टैक्स multiplier को किस केस में हमने बात की थी, एक बात की थी हमने जब सिर्फ लमसम टैक्स लगा हो, एक हमने बात की थी जब लमसम टैक्स के साथ प्रोपोर्शनेट टैक्स लगा हो, इसके बाद हमने बात की थी जब सिर्फ प्रोपोर्शनेट टैक्स लगा हो, और हमने किया था balance budget multiplier. इसके अलावा हमने किया था transfer payment multiplier. तो ये सब multiplier हम क्या कर चुके हैं, लास्ट वीडियोस में कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी तो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है foreign trade multiplier. तो शुरू करते हैं। देखिए, अगर लास्ट वीडियो की बात करें तो मैंने आपको बताया था output multiplier, government expenditure multiplier और investment multiplier सेम होते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमने टैक्स multiplier की बात करी, और किस किस केस में करी, जब कोई टैक्स ना लगा हो, जब लमसम टैक्स लगा हो, या फिर जब लमसम टैक्स और प्रोपोर्शनल टैक्स दोनों लगा हो, और जब सिर्फ प्रोपोर्शनल टैक्स लगा हो, तो उस केस में अलग-अलग हमने फॉर्मूलाज किए थे। इसके अलावा लास्ट वीडियो में हमने जो बात करी है वो है transfer payment multiplier. जब कोई टैक्स नहीं लगा तब transfer payment multiplier की ये वैल्यू होती है, जब लमसम टैक्स लगा हो तब transfer payment multiplier की वैल्यू सेम रहती है, जब लमसम टैक्स और प्रोपोर्शनल टैक्स लगा हो तब ट्रांसफर multiplier की ये वैल्यू होती है, और जब सिर्फ प्रोपोर्शनल टैक्स लगा हो तब transfer payment multiplier की ये वैल्यू होती है। ये सब वैल्यू हम कर चुके हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके अलावा हमने बात की थी balance budget multiplier की, और balance budget multiplier की वैल्यू मैंने बताई थी आपको हमेशा एक होती है। गिवन कि मार्जिन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, जिन पे हम टैक्स लगा रहे हैं और जिन पे गवर्नमेंट खर्चा कर रही है, उनकी मार्जिन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम दोनों की क्या है, सेम है। तो balance budget multiplier की वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन होगी। आज हम बात करेंगे foreign trade multiplier की। देखिए, हमें पता है कि अभी तक हम थ्री सेक्टर मॉडल की बात कर रहे थे, यानी कि थ्री सेक्टर मॉडल में इक्विलिब्रियम की इक्वेशन क्या थी, consumption plus investment plus government expenditure. और अगर हम डायग्राम की बात करें तो ये हमारा इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर की लाइन थी, और ये क्या होती है, ऑटोनॉमस ऑफ इनकम होती है, यानी कि इनकम जितनी मर्जी हो हमारी इन्वेस्टमेंट और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर पे कोई उसका इफेक्ट नहीं पड़ता, इसीलिए हॉरिजॉन्टल एक्सिस के क्या है, पैरेलल है। तो यानी कि इनकम जितनी मर्जी बढ़ रही है, investment and government expenditure as it is है, ठीक है। ये हमारी कंजम्पशन लाइन थी, यानी कि इनकम के साथ साथ कंजम्पशन क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो हमारी कंजम्पशन लाइन जो होती है वो अपवर्ड स्लोपिंग होती है। जब कंजम्पशन में investment plus government expenditure add हो जाता है तो ये हमारे पास जो लाइन आ जाती है ये क्या है, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर लाइन, या फिर कह लीजिए एग्रीगेट डिमांड लाइन। और ये जो हमारी 45 डिग्री लाइन है ये हमारी क्या लाइन है, इनकम लाइन है, या फिर कह लीजिए एग्रीगेट सप्लाई कर्व है, जो किसके इक्वल होती है, consumption plus saving plus tax. और ये वो पॉइंट है जहाँ पे इनकम किसके इक्वल होती है, consumption plus investment plus government expenditure, यानी कि हमारी नेशनल इनकम किसके इक्वल थी, एग्रीगेट डिमांड के इक्वल थी। ये हमारी इक्विलिब्रियम इक्वेशन थी। पर हमें पता है कि रियल टर्म में, रियल इकोनॉमी में हमेशा फॉरेन सेक्टर भी एग्जिस्ट करता है, यानी कि फोर सेक्टर मॉडल की हम बात करेंगे। और हमें पता है कि जब फॉरेन सेक्टर एग्जिस्ट करता है तो यहाँ वहाँ पे एक्सपोर्ट भी होता है और इम्पोर्ट भी होता है। एक्सपोर्ट को हम एक्स से डिनोट करते हैं, इम्पोर्ट को हम एम से डिनोट करते हैं। और अगर किस, किसी कंट्री का नेट एक्सपोर्ट आपने निकालना हो तो आप क्या करेंगे, एक्सपोर्ट में से इंपोर्ट माइनस कर देंगे। यानी कि अगर हाइपोथेटिकली हम मान ले कि वो कंट्री 40 करोड़ का क्या करती है, एक्सपोर्ट करती है और 20 करोड़ का इंपोर्ट करती है, तो नेट अगर देखा जाए तो 20 करोड़ का क्या कर रही है, एक्सपोर्ट कर रही है, तो उसका नेट एक्सपोर्ट कितना है, 20 करोड़। और अगर कोई कंट्री एक्सपोर्ट कर रही है तो यानी वहाँ के लोगों की इनकम क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। और इनकम इंक्रीज होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे हम multiplier की वैल्यू चेक कर सकते हैं कि कितना एक्सपोर्ट चेंज होने से हमारी इनकम में कितना चेंज आ रहा है, उसे हम कहेंगे foreign trade multiplier, जो हमें बताएगा कि इनकम में कितना चेंज आएगा जब हमारा एक्सपोर्ट चेंज हो। तो ये हम देखेंगे इस वीडियो में। अब देखिए, अगर एक्सपोर्ट इंक्रीज होगा, जो एक्सपोर्ट है वो ऑटोनॉमस ऑफ इनकम लिया है हमने। जो केन्स का मानना था कि एक्सपोर्ट जो होता है वो ऑटोनॉमस ऑफ इनकम होता है, यानी कि एक्सपोर्ट लाइन भी क्या होगी, हॉरिजॉन्टल लाइन होगी। और जब कंजम्पशन में एक्सपोर्ट भी ऐड हो जाएगा तो ये जो consumption plus investment plus government expenditure line है ये क्या हो जाएगी, अपवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। और एग्रीगेट डिमांड अपवर्ड शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि इक्विलिब्रियम इस पॉइंट पे आएगा और इस पॉइंट पे क्या होगा, इनकम किसके इक्वल होगी, consumption plus investment plus government expenditure plus net export. और नेट एक्सपोर्ट को हम क्या कहते हैं, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। तो हमारा नेट एक्सपोर्ट अगर इंक्रीज हो रहा है तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे इक्विलिब्रियम पॉइंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। पहले यहाँ पे था, अब कहाँ आ गया, यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारी इक्विलिब्रियम की इक्वेशन क्या आ गई, ये आ गई। इनकम किसके इक्वल है, consumption plus investment plus government expenditure plus export minus import. अब हमें पता है कंजम्पशन हमारा किसके इक्वल होता है, ऑटोनॉमस कंजम्पशन। ऑटोनॉमस कंजम्पशन का क्या मतलब होता है, जो इनकम पे डिपेंड नहीं करती। जैसे अगर इस कंजम्पशन फंक्शन को हम इधर ऐड कर दें इस लाइन को, तो ये क्या है, हमारी ऑटोनॉमस कंजम्पशन है, यानी कि हमारी इनकम अगर जीरो भी है तब भी हम कुछ ना कुछ कंज्यूम कर रहे हैं, जिसे हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन कहते हैं। ये है हमारा मार्जिन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, जो हमें क्या बताता है कि इनकम में चेंज होने से हमारी कंजम्पशन में कितना चेंज आ रहा है। जैसा कि मान लीजिए मार्जिन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की वैल्यू 0.5 है, इसका क्या मतलब है कि अगर हम इनकम हमारी दस रुपये से चेंज हो रही है तो हम पाँच रुपये क्या करेंगे, अपना कंज्यूम कर लेंगे। तो margin propensity to consume 0.5 का मतलब है कि 50% हम किस में खर्च कर देंगे, कंजम्पशन में खर्च कर देंगे अपनी बढ़ी हुई इनकम का। वहीं पे y माइनस टी क्या बता रहा है हमें, डिस्पोजेबल इनकम बता रहा है। डिस्पोजेबल इनकम का क्या मतलब होता है, जो इनकम हमारे पास खर्चने के लिए बचती है। अगर इनकम में से हम टैक्स निकाल दें तो ये वो इनकम है जो हमारे पास खर्चा करने के लिए बची है कंज्यूमर के। तो ये हो गया हमारे पास कंजम्पशन फंक्शन। वहीं पे इन्वेस्टमेंट मैंने आपको कहा है इनकम पे डिपेंड नहीं करता, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर भी इनकम पे डिपेंड नहीं करता, ये दोनों ऑटोनॉमस होते हैं। इसी तरह एक्सपोर्ट भी इनकम पे डिपेंड नहीं करता, ये भी ऑटोनॉमस होता है। लेकिन इंपोर्ट जो है वो सिर्फ ऑटोनॉमस नहीं होता, कुछ इंपोर्ट ऑटोनॉमस होता है, कुछ इंपोर्ट इनकम पे डिपेंड करता है। इसलिए इंपोर्ट की इक्वेशन जो होती है वो ये होती है, एम इज इक्वल टू में एम बार, इसे एम बार लिख लीजिएगा। एम बार का मतलब है ऑटोनॉमस इंपोर्ट, यानी कि कुछ इंपोर्ट ऐसा होगा चाहे हमारी इनकम बढ़ रही है चाहे नहीं बढ़ रही है, हमें वो इंपोर्ट करना ही करना पड़ेगी चीज़। पर कुछ इंपोर्ट ऐसा होता है कि जैसे जैसे किसी कंट्री की इनकम बढ़ती रहती है, हम इंपोर्ट इंक्रीज करते रहते हैं, वो इनकम पे डिपेंड करता है। तो जो इनकम पे डिपेंड करता है इंपोर्ट, उसे हम ऐसे लिखते हैं स्मॉल एम वाई। यहाँ पे स्मॉल एम क्या है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट। जैसे हमने मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम किया था, वैसे ही मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट होता है। जैसे हमें मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम बता रहा था कि इनकम के चेंज होने से हम कितना प्रोपोर्शन हमारा कंजम्पशन पे लगाएंगे, इसी तरह ये हमें बताएगा कि हमारी इनकम चेंज होएगी तो उसका कितना प्रोपोर्शन हम इंपोर्ट पे लगाएंगे, इंपोर्ट पे खर्च करेंगे। मान लीजिए मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट की वैल्यू भी यहाँ पे 0.5 है, इसका मतलब है कि अगर हमारी इनकम 10 रुपये से बढ़ रही है तो हम उसका 50% यानी 5 रुपये क्या करेंगे, इंपोर्ट पे खर्चा कर देंगे। ये होता है हमारा मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट। इसे हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं और ये किस पे डिपेंड करता है, इनकम पे डिपेंड करता है, इसलिए इसके साथ हमने क्या लगाया है, वाई यानी कि इनकम लगाई है। तो अब हमारे पास इंपोर्ट भी है, कंजम्पशन भी है, इन दोनों की वैल्यू हम किस में पुट कर देंगे, इस इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो इन दोनों की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करने पे हमारे पास जो नई इक्वेशन आएगी वो आएगी ये। यहाँ पे ये क्या है, कंजम्पशन, ओके, ये क्या है इन्वेस्टमेंट, ये क्या है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, और ये आ गया एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट की जगह हमने क्या रख दी, ये वैल्यू रख दी, ठीक है। अब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ये b क्या है अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा y से भी और t से भी। इसी तरह यहाँ पे माइनस है तो अंदर वाला साइन क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा ब्रैकेट ओपन करने पे। तो हमारी नई इक्वेशन क्या आ गई, ये आ गई a plus b y minus b t plus I plus g plus x minus m, ये किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा क्योंकि ये वाली ब्रैकेट ओपन करी है हमने, ये क्या आ गया माइनस एम वाई। अब इस ब्रैकेट को भी हम ओपन कर लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा y is equal to में a plus b y minus b t plus I plus g plus x minus m minus m y. अभी जो y वाली टर्म है हमारी राइट साइड में, इन्हें हम लेफ्ट साइड में ले जाएंगे। जब हम इन्हें लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, इनके साइन चेंज हो जाएंगे, y माइनस बी वाई, ये माइनस एम वाई क्या हो जाएगा, प्लस एम वाई हो जाएगा। और राइट साइड में क्या बच गया, a minus b t plus I plus g plus x minus m. इधर से हम y कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, अंदर रह गया one minus b plus m, और राइट साइड में हमारे पास ये इक्वेशन एज इट इज रह गई। अब ये वाली जो टर्म है इसे हम ले जाएंगे राइट साइड में और ये कहाँ चली जाएगी, डिनोमिनेटर में। तो हमारे पास नई इक्वेशन आ जाएगी y is equal to one upon में one minus b plus m और ये इक्वेशन एज इट इज। तो ये होगी हमारी इक्विलिब्रियम की इक्वेशन। अब अगर हम इसे डिफ्रेंशिएट करें विद रिस्पेक्ट टू एक्स यानी कि एक्सपोर्ट, तो हमारे पास आता है डेल वाई अपॉन में del x is equal to में वन अपॉन में one minus b plus m. इसका क्या मतलब है कि एक्सपोर्ट के चेंज होने से इनकम कितनी चेंज हो रही है, ठीक है। तो इसे ही हम कहते हैं foreign trade multiplier. और इसे किसके इक्वल लिख सकते हैं हम, वन अपॉन में one minus marginal propensity to consume plus marginal propensity to import. यहाँ पे बी क्या है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, और एम क्या है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट। तो ये होता है हमारा foreign trade multiplier का फॉर्मूला। अब अगर ध्यान से इसे देखें तो हमारा गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier का क्या फॉर्मूला होता है, वन अपॉन में वन माइनस बी इतना, पर इसमें क्या ऐड हो गया, इसमें इंपोर्ट भी नीचे ऐड हो गया, यानी कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट भी ऐड हो गया। तो अगर हम यहाँ पे देखें without tax government expenditure multiplier क्या है, वन अपॉन में वन माइनस बी, तो without tax foreign trade multiplier क्या होगा, वन अपॉन में one minus b plus m.
इसी तरह with lumpsum tax government expenditure multiplier क्या है, वन अपॉन में वन माइनस बी। तो foreign trade multiplier भी क्या हो जाएगा, one minus B plus M. तो चाहे टैक्स ना लगा हो चाहे लमसम टैक्स लगा हो, दोनों ही केस में foreign trade multiplier भी सेम रहता है, जैसे गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier सेम रहता है दोनों केस में। वहीं पे जब lumpsum tax and proportional tax दोनों लगे हों तो ये गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier है और foreign trade multiplier क्या हो जाएगा, वन अपॉन में one minus B one minus T plus में एम। आप बस marginal propensity to import add कर दीजिए उसके साथ, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे हो जाएगा। तो हमें पता लग गया कि इन सारे केस में हमारा foreign trade multiplier की क्या वैल्यू होगी। हमने क्या करना है, सिर्फ डिनोमिनेटर में मार्जिन प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट को ऐड कर देना है। तो ये हमने निकाला, जब टैक्स ना लगा हो या फिर लमसम टैक्स लगा हो तब मार्जिन प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट की वैल्यू होती है वन अपॉन में one minus B plus M. वहीं पे जब lumpsum tax and proportional tax दोनों लगा हो तब इसकी वैल्यू होगी वन अपॉन में one minus B one minus T plus M. बस हमने क्या ऐड कर दिया, marginal propensity to import add कर दिया। ये केस था जब कोई टैक्स नहीं लगाओ या फिर लमसम टैक्स लगाओ, और ये केस है जब लमसम टैक्स के साथ प्रोपोर्शनल टैक्स भी लग जाए। तो ये था हमारा foreign trade multiplier के बारे में। अब यहाँ पे एक और चीज़ हमें पता लगती है कि हमें पता है हमारा गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier होता है वन अपॉन में वन माइनस बी, जबकि foreign trade multiplier हो गया वन अपॉन में one minus B plus M. आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट ऐड हो गया। तो अगर डिनोमिनेटर में कोई चीज़ ऐड हो जाए तो वो टोटल वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier बड़ा होगा foreign trade multiplier से, यानी कि इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी इससे। तो हमेशा गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier ज़्यादा होता है foreign trade multiplier से, क्योंकि foreign trade multiplier में मार्जिन प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट भी ऐड होता है। और इंपोर्ट क्या काम करता है, इंपोर्ट इनकम बढ़ाने का काम करता है बाहर के लोगों की, ना कि हमारी कंट्री के लोगों की। तो फॉरेन पीपल की इनकम बढ़ाने का काम करता है इंपोर्ट। इसीलिए foreign trade multiplier की वैल्यू डोमेस्टिक कंट्री के लिए कम होती है, जबकि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर multiplier की वैल्यू ज़्यादा होती है। तो आई होप आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है please write us in the comment section given below. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी सेफ, कीप लर्निंग। जय हिंद, धन्यवाद।